हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर और मेरा नाम है दलेर सिंह। आज हम बात करना चाह रहे हैं एक fridge के बारे में। नॉर्मली कस्टमर्स क्या रहता है कि जो टेम्परेचर है fridge का वो प्रॉपर वे से सेट नहीं कर पाता, क्योंकि कई बार वहाँ fridge पर लिखा नहीं होता, कई बार ऐसा होता है कि हमें पता ही नहीं होता कि fridge का टेम्परेचर कौन कौन से वाला एक्यूरेट हम रखें जिससे हमारी cooling भी बढ़िया हो और दूसरी चीज़ है ताकि लाइट कम खाए हमारा fridge. तो आइए इसी के बारे में मैं डिस्कस करके बताऊंगा, आपको लाइव दिखाऊंगा कि टेम्परेचर आपको double door के अंदर कैसे सेट करना है, ऊपर वाले freezer का टेम्परेचर कैसे मेंटेन करना है और नीचे वाले freezer का टेम्परेचर हमने कैसे मेंटेन करना है। सो आइए शुरू करते हैं वीडियो, लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि तब जब भी मैं कोई वीडियो आपके सामने लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक जा सके, आप तक जानकारी पहुंच सके, आपका फायदा हो। सो आइए लेके चलता हूँ एक double door fridge के सामने और आपको दिखाता हूँ कि जो freezer का टेम्परेचर है वो हमें कितना और कैसे मेंटेन करना है और जो नीचे वाले fridge का टेम्परेचर है हमें कैसे मेंटेन करना है। आइए शुरू करते हैं वीडियो।
सो दोस्तों, double door fridge में लोगों के अंदर यह डर रहता है कि टेम्परेचर कैसे सेट किया जाता है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि ऊपर वाले पोर्शन में cooling ज़्यादा रहती है, नीचे वाले पोर्शन में cooling आपको प्रॉपर वे से नहीं मिल पाती, ठीक है। तो उसके लिए मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपको कैसे कैसे कंट्रोल करना है। अगर आपके पास कोई और fridge है जिसमें आपको cooling आपको समझ में नहीं आ रहा टेम्परेचर का, ठीक है, तो मेरे को आप कमेंट भी कीजिए, मैं उसमें आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई ज़रूर करूँगा और हो सका तो आपको उस fridge की लाइव डेमो भी दूंगा, उसका आपको लाइव बताऊंगा टेम्परेचर सेट करके, ठीक है। तो आइए मैं देखता हूँ, ये double door का fridge है, इसमें देखिए दो कंट्रोल नॉब्स हैं, एक यहाँ पर बिल्कुल सामने है, यहाँ पे यहाँ पे देखिए दिखा रखा है बिल्कुल, होता क्या है यहाँ पर लिखा है मिनिमम फ्रीज, कहने का मतलब है कि ऊपर वाला जो पोर्शन है उसमें हमको कम करनी है, ठीक है। अगर यहाँ पर हम इसको नॉर्मल कर देते हैं तो ऊपर वाले पोर्शन में नॉर्मल टेम्परेचर रहेगा जो कि रेगुलर चलता है। उसके बाद आ जाता है मैक्स फ्रीज, कहने का मतलब कि ऊपर वाले पोर्शन में आपको दबा के cooling मिलने वाली है। अगर आप ऊपर कोई ऐसी आइटम रखना चाहते हैं जिसमें cooling की ज़्यादा ज़रूरत रहती है तो आप सीधा यहाँ से जाकर उसको मैक्स फ्रीज कर देंगे तो आपका टेम्परेचर जो है काफ़ी अच्छा मेंटेन हो जाएगा, ज़्यादा टेम्परेचर आपके freezer सेक्शन में हो जाएगा। अगर उससे नीचे वाले fridge सेक्शन की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर भी कंपनी ने शो कर रखा है, देखिए यहाँ पर ये मैक्स cooling लिखी हुई है, पॉइंट आठ लिखा हुआ है, ठीक है, ये पाँच है और ये दो है।
अगर आपके पास सर्दियों का टाइम है तो आप चाहते हैं कि मेरे को टेम्परेचर जो है नॉर्मल रखना है, आपको ज़्यादा cooling की नीड नहीं पड़ रही क्योंकि नॉर्मल मौसम ठंडा रहता है, तो आपने इसको नॉर्मल कहाँ पे कर देना है, यहाँ पे चार पे। बाकी आप मौसम के हिसाब से आप चाहते हैं कि जैसे अब पूरी गर्मी पड़ रही है तो आप इसको मैक्सिमम आठ पे कर लीजिए, जिसमें कि आपको प्रॉपर से अच्छी cooling मिलेगी, ठीक है। और और अगर मौसम मानसून वाला है, कहने का मतलब है कि हल्की हल्की बारिश है, बादल हैं, तो उस कंडीशन में आपने क्या करना है, इसको यहाँ पे मानसून पे सेट कर लेना है पाँच पे। यहाँ पे लिखा नहीं हुआ, लेकिन कई फ्रिजों में यहाँ पर मेंशन कर रखा होता है कंपनी ने, कईयों में नहीं कर रखा। थोड़ा सा आइडिया आप भी लगा सकते हैं, जब मानसून का मौसम होता है तो टेम्परेचर को हमेशा कम कर लीजिए, उसमें काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। पहली बात तो यह है कि आपको कोई भी खाना है, कोई भी चीज़ है, वो ज़्यादा ठंडी नहीं होगी, बर्फ़ एक्स्ट्रा जमेगी नहीं, किसी भी खाने को ज़्यादा चिल्ड नहीं करना चाहते। और सबसे फ़ायदा सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको लाइट सेविंग में रहेगा, क्योंकि होता क्या है कि आपकी जो fridge है वो cooling के हिसाब से लाइट लेती है। जितना टेम्परेचर आप ज़्यादा रखेंगे उतनी वो लाइट ज़्यादा लेगी, जितना टेम्परेचर आप थोड़ा कम रखेंगे तो वो उतनी ही लाइट आपका fridge कम लेने वाला है। तो इस तरीके से आप टेम्परेचर को मौसम के हिसाब से सेट कीजिए ताकि आपका freezer लाइट भी बचाए और आपकी जो cooling है खाने के लिए या किसी चीज़ के लिए वो भी प्रॉपर वे से बनी रहे।
सो, दोस्तों I hope सबको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। सो, नई जानकारी के साथ मिलते हैं, तब तक गुड बाय।